नमस्कार। बहुत दुख का विषय है कि आजकल हमारे जो यूथ हैं उनके हार्ट कोलैप्स होते हैं, यानी हार्ट अटैक। आ, बहुत दुखद विषय है वाकई में। मैं तो बड़ा उद्वेलित हूँ इस बात से कि हमारे जो युवा हैं उनको हार्ट कोलैप्स हो रहे हैं। और ये कोई एक दिन की बीमारी नहीं है, ये बहुत जो हम 15-20 साल से जो हमारा जीवन की शैली, जीवन शैली को जी रहे हैं, ये इतनी घातक है। और अगर इस बात को आज भी नहीं समझा गया तो ये 40 साल नहीं, ये आपको मैं बताऊं 20 साल तक आ जाएगा। ये 2004 में मेरा एक योग शिविर था पुलिस विभाग का, उस समय मैंने ये बात उसी समय कोट की थी कि ये समस्या आने वाली है कि यूथ को हार्ट अटैक आएंगे, क्योंकि उस समय हार्ट अटैक 65, 60, 70 इस उम्र के लोगों को आते थे, यानी रिटायरमेंट के बाद। और उसका जब मैंने ये बात शुरू की थी, कही थी, उस समय 2005 के आसपास लगभग 55 साल के लोगों को आना शुरू हो गया था। तो अंदेशा हो गया था कि हमारी औसत आयु धीरे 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 यह हार्ट अटैक की कम होती जा रही है। उस समय भी मैंने यूथ को बहुत बहुत लोगों को कहा था कि आप अपने जीवन शैली को सुधार लीजिए। आपको मैं बताऊं, देखिए आप बहुत ज़्यादा नहीं सुधार सकते तो इतना तो ज़रूर करिए कि ये बाहर के जितने जंक फूड्स हैं ये मत खाइए। इस जीभ के स्वाद में इस पूरे शरीर का सत्यानाश कर रहे हैं। ये जो जीभ है ना, ये ढाई इंच की है और ये छः फीट का शरीर है। ये ढाई इंच की जगह इस छः फीट के शरीर का मटियामेट कर रही है। आपको मैं बता दूं, जीवन शैली बहुत आवश्यक है। जो हजारों साल से हमारे ऋषि मुनि बताते हैं कि सूर्योदय से पहले उठना ज़रूरी है, तो वो ज़रूरी ही है। वो भले ही आप आ, बहुत विदेशों में पढ़ लें, बहुत बड़ी पढ़ाई कर लें, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। बहुत अंग्रेजी बोल लें, बहुत पैसे वाले हो जाएं, बहुत गाड़ियां हो जाएं, बहुत बड़ा घर हो जाए, तो भी आपको सूर्योदय से पहले तो उठना ही पड़ेगा अगर जीवन जीना है तो। नहीं जीना है तो फिर तो कुछ भी करें। लेकिन बहुत दुखद है मेरे जो यहाँ आसपास में भी, मतलब बड़े शहरों की तो बात छोड़िए, चूरू हमारा बहुत छोटा सा शहर है, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है, लेकिन छोटा शहर है, लेकिन आसपास की आप पंद्रह बीस दिन में एक सूचना ऐसी मिल जाती है कि 35 साल की एज थी, हार्ट कोलैप्स हो गया, 40 साल की एज थी, हार्ट कोलैप्स हो गया। ये बहुत दुखद है। और आ, एक चीज़ और समझ लीजिएगा आप, जो व्यक्ति 35 से 40 की एज में आ जाता है वो अपने आप को युवा ना समझे। आप युवा कहीं भी लिखें, कहीं भी आ, कहें, लेकिन समझे नहीं। आप अपने आप को बुजुर्गियत के पहले पायदान पर चढ़ा हुआ समझ लीजिएगा। क्यों? क्योंकि हमारी जो जीवन, हाँ, जिसने अच्छा खाया है, दूध दही खाता है, जो व्यक्ति सुबह एक गिलास कच्चा दूध पी रहा है, दूध दही रोटी खा रहा है, दही रोटी चूर के दही रोटी खा गया, पेट भर के खा रहा है, उसका मैं नहीं कहता। और जो चार पाँच घंटे खेत में, चार पाँच घंटे अपने वर्क पे या कहीं भी तकड़ी मेहनत कर रहा है, पसीना निकाल रहा है, उसको छोड़ दीजिए, उसका अलग मामला है, वो पैंतालीस पचास में बूढ़े की पहली पायदान पर आएगा। लेकिन जो लोग सोफिस्टिकेटेड हैं, जो लोग एसी में रहने वाले हैं, जो लोग मेहनत बिल्कुल नहीं करते, जो लोग अपने वर्कर्स पर निर्भर हैं, जो लोग चलाकर भागकर काम नहीं करते और आलस्य युक्त जीवन जी रहे हैं, वो 35 से 40 में अपने आप को बुढ़ापे के पायदान पर समझ लीजिएगा। उनकी जीवन शैली का आप इसको समझिए। आप हार्ट कोलैप्स इस उम्र में क्यों होता है और क्यों ये समस्या हुई? देखिए, हमारी इस उम्र में जो रक्त की धमनियां होती है उनकी गति तो तेज होती है, ये धमनियों की गति 50 साल के बाद में ढीली पड़ती है, लेकिन 40-35 में तो ये ढीली नहीं पड़ती। लेकिन हमारी उसके अंदर की जो स्थितियां हैं वो बुढ़ापे जैसी है, वो बुजुर्गियत जैसी है। यानी एक उम्र के बाद इन पाइपलाइन में अंदर कोलेस्ट्रॉल, बैड कोलेस्ट्रॉल जम जाता है। हम जो खाते हैं, जो बुरा बुरा खाते हैं, वो जमता जाता है और जो पाइपलाइन इतनी चौड़ी है वो धीरे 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 कंजस्टेड होती जाती है और उनकी जो नली की दूरी है आपस की वो कम हो जाती है एकदम। लेकिन जो ब्लड की पावर है, जो पंप की पावर है, वो तो वही रहती है और वो पंप की पावर तो वही रही और आगे का रास्ता संकड़ा हो गया तो क्या होगी, जो मोटर है जो पंप करती है वो बंद हो जाएगी। आप अपने घर पे देख लीजिए, आपने एक, एक एचपी का पानी चढ़ाने का मोटर लगा रखा है, उसके आगे एक पाइप लगा रखा है, वो आपको प्लम्बर क्या कहता है, एक इंच का पाइप दीजिएगा वैसा वरना मोटर खराब हो जाएगी। कितनी छोटी सी बात है, लेकिन वो प्लम्बर आपको समझा गया कि एक एचपी की मोटर में एक इंच का पाइप लगाना पड़ेगा। अगर आप एक एचपी की मोटर में आपने आप पाव इंच का यानी एक इंच के चौथाई हिस्से का पाइप लगा दिया तो वो मोटर इतनी प्रेशर में आ जाएगी कि एक दिन उसको जलना पड़ेगा। तो आपकी स्थिति यही हो रही है। जो हमारे आज के युवा हैं, जो 35-40 की एज तक आ चुके हैं, उनकी स्थिति ये है कि उनका पंप तो अभी भी एक एचपी का है, लेकिन उनकी पाइपलाइन जो है वो एक इंच की नहीं रही है। तो जो एक इंच की पाइपलाइन है वो पाव इंच की हो चुकी है। और ये जो सिस्टम है इसमें मोटर कौन है? हमारे शरीर का हार्ट वो मोटर है, हमारे शरीर की धमनियां वो पाइपलाइन है जिनके अंदर से ब्लड जाता है और वो ब्लड जब तक क्लीन रास्ते से नहीं जाएगा हम स्वस्थ नहीं होंगे। और वो जो बीच में जो काई जमी है, जो कोलेस्ट्रॉल जमा है, वो कोलेस्ट्रॉल क्या है और उसको कैसे कम कर सकते हैं, उसके लिए आप भले ही सूर्य नमस्कार शुरू कीजिए, उसके लिए भले ही आप pranayama शुरू कीजिए, कुछ तो करिए। और मैं ये कहता हूं कि अगर आपको बहुत आलस्य है तो सूक्ष्म क्रिया शुरू कर दीजिए। हमारे हर जोड़ की एक एक सूक्ष्म क्रिया है, पूरे शरीर के एक एक जोड़ की, जोड़ जोड़ को आपने रोज हिला दिया तो ये मान के चलिएगा कि आपकी पाइपलाइंस में से वो कचरा धीरे धीरे कम होता जाएगा। आपकी जो 35-40 की जो डेडलाइन है वो डेडलाइन बढ़ के 50 तक आ जाएगी, आपकी बुजुर्गियत 10 साल आगे चली जाएगी अगर ये ऐसा कर सकते हैं। साथ में ये इनपुट का रास्ता, ये जो रास्ता है, इस रास्ते में जो कुछ डालेंगे वही हमारे शरीर को बनाएगा। तो दूध दही खाइए, स्वस्थ शुद्ध लेने का प्रयास कीजिए। जिनके गांव हैं, जिनके पास खेत है, जिनके आसपास में गाय है, वो तो कम से कम खाइए। जिनको पैकेट्स का खाने की मजबूरी है उनका तो क्या करें, लेकिन खा रहे हैं तो ठीक है, लेकिन उसको निकालिए तो सही। तो निकालने के लिए पसीना तो निकाल सकते हैं ना, उसके लिए तो शहर गांव कुछ नहीं है, उसके लिए तो हमारे फ्लैट्स में भी हम कर सकते हैं, उसके लिए तो हमें केवल अपने आलस्य को त्यागना पड़ेगा। तो सूर्योदय से पहले उठ गए ना, आपको ये मानिए आधी बीमारी तो वहीं कट गई। सूर्योदय से पहले उठ जाइए, उससे हमारे शरीर की पाइपलाइन की बहुत पावर होती है। उस समय थोड़ा उठ के ऑक्सीजन शरीर को दे दिया, हम बहुत मजबूत महसूस करेंगे, बहुत ताकतवर महसूस करेंगे। ऐसा अगर कर लिया तो हम स्वस्थ हो जाएंगे। और ये जो दुखद सूचनाएं हमें बार बार मिलती है हमारे युवाओं की, ये दुखद सूचना हमें फिर कभी नहीं मिलेगी। हम जो है स्वस्थ जीवन हमारे युवाओं को दे पाएंगे। ऐसी अपेक्षा मैं करता हूं कि आप अपने साथ में अपने बच्चों को योग जो है वो ज़रूर करवाइए। बच्चे यानी छोटे बच्चों से ही शुरुआत कर दीजिए, उनको pranayama तो कम से कम करवाइए, ओम का नाद तो करवाइए, जिससे दिमाग जो है वो स्थिर रहे। और दिमाग स्थिर हो गया तो हमारे अंदर की पाइपलाइंस वैसे ही साफ हो जाएंगी। दिमाग जो है वो अगर टेंशन में रहा तो ये पाइपलाइन का जो कचरा है ना, ये और बढ़ता जाएगा और संकड़ी होती जाएगी ये लाइनें। इसीलिए टेंशन से जो है वो भी आदमी डिप्रेशन में आ, पहुंच जाता है और उसके डाइजेशन सिस्टम उसका ख़राब हो जाता है, उसके हार्ट पर इफेक्ट आता है, उसके लंग्स पर इफेक्ट आता है और उसके ऑर्गन्स जो है वो धीरे धीरे काम करना बंद कर देते हैं और फिर विभिन्न प्रकार की बीमारियां उसको घर करती है। तो उसके लिए खुश मिजाज रहना, और बच्चों को आपने ओम का नाद करवा दिया ना सुबह सुबह। और जो बच्चे स्कूल जाते हैं, अभी तो स्कूल धीरे धीरे खुलने लगे हैं, लेकिन नहीं भी जाते, घर पे भी रहते हैं, तो उनको ये पैकेट्स वाले फूड्स मत दीजिए। आप बिस्किट पकड़ा देते हैं, चिप्स पकड़ा देते हैं, अरे अजीब खतरनाक मामला, आप जहर दे रहे हैं, वो वो जहर है। वो अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में बच्चों ने खा लिया तो बैड कोलेस्ट्रॉल इतना शरीर में आ जाएगा जितना एक सत्तर साठ सत्तर साल के बुजुर्ग में नहीं है, जितना उस बीस साल के बच्चे में आ जाएगा। आप क्यों कर रहे हैं ऐसा काम? दही खिलाइए ना, सबसे बेस्ट भोजन का हिस्सा है हमारा। सुबह दही खिलाइए, रोटी खिलाइए। आप देखिएगा जिन बच्चों को सरदर्द करता है, पूरे दिन वायु से सिरदर्द करता रहता है, बच्चों का तो सिरदर्द होना ही नहीं चाहिए। अगर हो रहा है तो सुबह आप दही रोटी तीन दिन खिला के देखिए, फिर असर देखिएगा, बच्चे की एक्टिवनेस आपको दिख जाएगी, हाथ तो हाथ रिजल्ट मिलेगा, लेकिन खिला के देखिए। सुबह दूध मत पिलाइएगा बच्चे को, बच्चे को दूध पिलाया हुआ उसका कफ बढ़ाता है और उसके समस्या पैदा करता है, वायु भी करता है शरीर में। तो दही रोटी जो है वो सब सुबह सुबह खिलाइए।
सलाद ज़्यादा से ज़्यादा दीजिए, खुद भी खाइए औरों को भी खिलाइए। रोटी जितनी कम कर सकें, अगर चार रोटी खा रहे हैं तो तीन रोटी खाइए, लेकिन सलाद से शरीर को, पेट को भर लीजिए। ऐसा कुछ करेंगे। कच्चे अनाज, कच्ची सब्जियां, कच्ची सब फल जितने खा सकते हैं उतना खाइए। कच्चे अनाज का मतलब अंकुरित अनाज सुबह सुबह खाइएगा। एलोवेरा एक बहुत अच्छी चीज़ है, आंवला बहुत अच्छी चीज़ है जिसका चूर्ण ले सकते हैं, जिन जिसका रस ले सकते हैं, जिसका मुरब्बा ले सकते हैं। किसी भी प्रकार से आंवला शरीर में जाना चाहिए। विटामिन सी का तो स्रोत है ही, शरीर के लिए रसायन है ये, ये जीवन को देने वाली जीवनी औषधि है। ये चीज़ों को आप अपनाएं तो मुझे लगता है कि ये जो आजकल दुखद सूचनाएं हमें मिल रही हैं बहुत दुखद है। जो भी युवा अवस्था में हमारे बीच से गए हैं, आ, मतलब मन उद्वेलित हो जाता है। और इसीलिए इस विषय को आज मैंने आपके बीच में रखने का प्रयास किया। कुछ आ, मेरा ये उद्देश्य नहीं था इसमें कुछ सिखाऊं, लेकिन ये एक आपको ट्रिगरिंग हो, एक आपके चोट लगे, आप समझे कि वाकई में मुझे जागना पड़ेगा। तो अब जागने की उम्र आ चुकी है, जागिए और बच्चों को भी जगाइए। तो आप दीजिए इजाज़त मुझे Dr.Manoj Yogacharya को Trinetra TV के लिए त्रिनेत्र योगधाम से नमस्कार।